हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? bitcoin थोड़ा सा अटक गया है, लेकिन लोग जो आम तौर पे हमसे सोशल मीडिया पे बात कर रहे हैं, टेलीग्राम ट्विटर पे, वो यही बोल रहे हैं सर bitcoin बढ़ता है तो altcoins गिरते हैं, bitcoin गिरता है तो altcoins और ज़्यादा गिरते हैं। तो हम करें क्या करें? क्या ये altseason कभी आएगा भी कि नहीं आएगा, या हम ऐसे ही स्टक रहेंगे? तो आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस वीडियो के अंदर हम आज बात करने वाले हैं bitcoin अटका हुआ है और क्या latest news निकल के आ रही है और क्यों हमें लगता है bitcoin का अटकना altseason के लिए अच्छा हो सकता है या altcoins यहाँ से हमें पंप करते दिख सकते हैं। तो ये सारी बात करने वाले हैं, साथ के साथ बात करने वाले हैं BNB. एकदम से इसने एकदम से उछाल लगाई है दस परसेंट की, तो क्या इसके पीछे की न्यूज़ है? और एक दो कॉइन्स की बात करेंगे जो बाइनेंस एक्सचेंज पे नहीं है लेकिन उनके अंदर पोटेंशियल है कि आने वाले टाइम के अंदर आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकें और उसके पीछे का लॉजिक भी आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, यही हमें मोटिवेट करता है और इसी से आपका प्यार दिखता है। तो दोस्तों सबसे पहले कवर कर लेते हैं कि क्या न्यूज़ निकल के आ रही है देश दुनिया से। एक अच्छी न्यूज़ निकल के आई है कि Russia ने बोल दिया है सीधा कि हमारा कोई भी ऐसा प्लान नहीं है कि चाइना के फुटस्टेप पे हम चले बैन करने के लिए crypto करेंसी को, ऐसा कहना है जो डिप्टी फाइनेंस मिनिस्टर हैं Russia के। हम सबको पता है Russia के अंदर crypto करेंसी के अंदर आप पेमेंट नहीं कर सकते कुछ सामान खरीदने के लिए, लेकिन वहाँ पे परचेज़ करना या होल्ड करना बैन नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव सिग्नल Russia की तरफ से भी आ रहा है कि चाइना की तरह हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं। तो एक बड़ी न्यूज़ है, एक पॉजिटिव न्यूज़ है, लॉन्ग टर्म में आपको इसका इफेक्ट दिखेगा। लेकिन India से भी एक अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। यहाँ मैंने Russia की क्या बात करी, यहाँ पे आप पेमेंट नहीं कर सकते कुछ लेने देने के लिए, लेकिन India के अंदर आप कर सकते हो और यूनो कॉइन ने इंट्रोड्यूस कर दिया है। आप कभी बाहर जाते होंगे टूर करने तो आप सबको पता है आजकल fast tag जो है चलने लगा है, जिसके लिए आपको लाइन में नहीं लगना पड़ता, कोई पर्ची नहीं कटवानी पड़ती टोल पे। जैसे ही आप जाते हो गाड़ी अपने आप खुद कैच कर लेती है, एक डिवाइस लगी होती है और आप सीधा निकल जाते हो, तो कोई लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं होती। तो यूनो कॉइन ने इंट्रोड्यूस कर दिया है fast tag recharge using bitcoin कर सकते हो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यूनो कॉइन की वेबसाइट पे जाके आप जो है इनका एक ऑप्शन है fast tag का, उस पर जा सकते हो रिचार्ज बिल के अंदर, और दूसरी चीज़ें भी आप वहाँ रिचार्ज कर सकते हो। अपना जो है बैंक सिलेक्ट कीजिए और एंटर व्हीकल नंबर डालिए और फटाफट हो गया। तो एक अच्छी बात है, ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं जैसे कि bitcoin की थाली है, एडोर की बात करें, एक रेस्टोरेंट है सीपी कनॉट प्लेस के अंदर दिल्ली में, वो भी एक्सेप्ट कर रहा है, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है फूड पे। तो ये एडॉप्शन की तरफ जा रहे हैं, Russia कहीं ना कहीं इस चीज़ के लिए नहीं कर रहा है। तो एक अच्छी बात है, थम्स अप India के लिए कि कहीं ना कहीं हम पॉजिटिव डायरेक्शन में इस चीज़ को लेके जा रहे हैं। लेकिन वहीं पे चाइना की बात करें ना, चाइना भी थोड़ा सा लगता है गलत एंगल में जा रहा है या गलत मोड पे जा रहा है। यूएसए जो करेगा, जो अदर डेवलप कंट्रीज़ करेंगी, वो उसका उल्टा करेगा, हम सबको पता है। और चाइनीज़ गवर्नमेंट का ये कहना है या जो वर्किंग कर रही है कि अभी जो बैन तो किया हुआ है, लेकिन बैन किया हुआ है तो हम इसके ऊपर कुछ सज़ा भी दे सकते हैं, उसके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं अगर आप crypto करेंसी में कुछ करते पाए गए। ये थोड़ा सा सीरियस है चाइनीज़ लोगों के लिए और ये कहीं ना कहीं जाती होगी। अगर कोई अपने पैसे का खुद इस्तेमाल जो करना चाहे, अगर वो ना कर पाए तो ये किस बात का पैसा? तो यहाँ कहीं ना कहीं दिखता है कि चाइना को थोड़ा सा ओपन होना चाहिए दूसरे लोगों के लिए, दूसरे लोगों के लिए ना सही, कम से कम अपने लोगों के लिए। लेकिन इसकी वजह से थोड़ा सा और पैनिक दिखा और इसकी वजह से ही थोड़ा सा crypto करेंसी मार्केट में पैनिक दिखता है जब चाइना ये हवा हवाई वाली बातें करता है। साथ के साथ में एक और जो न्यूज़ निकल के आ रही है, Turkish exchange, हम सबको पता है जो टर्की के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बोला था कि we are at war with crypto currencies, और इसी चीज़ को लेके अभी टर्किश जो एक्सचेंज है कॉइन्स वो शट डाउन हो रहा है, जो फॉलोइंग जो प्रेसिडेंट ने क्रैकडाउन की बात करी थी। तो कहीं ना कहीं एक दो जो न्यूज़ आती हैं उससे थोड़ा सा पैनिक का माहौल बनता है और वही चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो ये सारी न्यूज़ अक्रॉस द ग्लोब चल रही हैं। लेकिन अगर टेक्निकली बात करते हैं तो क्या लगता है दोस्तों, कुछ नया नहीं है। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारी परसों वाली वीडियो देख लीजिएगा या उससे पहले की वीडियो देख लीजिएगा, हमने ऑलरेडी आपको बता दिया था कि bitcoin को ये जो है ना 56,000 से लेके 58,000 डॉलर्स एक resistance जोन है और आप देख सकते हो ये एक resistance जोन की तरह निकल के आया है और 58,000 डॉलर्स पे इसको resistance मिली। पहले 56,000 डॉलर्स पे इसको resistance मिल रही थी। लेकिन हमें परेशान नहीं होना है, bitcoin का स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है अगर हम altcoins के अंदर हाइप देखना चाहते हैं और हम इसको एक पॉजिटिव सिग्नल की तरह ले रहे हैं। 58,000 डॉलर्स एक resistance है, 56,000 से 58,000 जैसा कि हमने आपको बताया एक resistance जोन है, वहाँ resistance मिली। जब इसके ऊपर जाएगा तो नई कहानी खुलेगी और हमें ऑल टाइम हाई के लिए ट्राई करता दिख सकता है। यहाँ तक तो आपको पहले से ही पता है। लेकिन ये जो 9 दिन का मूविंग एवरेज है वो इसके लिए फ़िलहाल एक सपोर्ट का काम कर रहा है, जो ये आपको ब्लू लाइन दिख रही है। तो इसके ऊपर बना रहता है तो ऑल गुड, अगर नहीं, जो कि अराउंड मिल रहा है इसको forty fifty four thousand eight hundred dollars के आसपास, अगर नहीं आता है तो ये इस जोन के अंदर आ सकता है जो कि है 52,000 से 51,000 डॉलर्स के बीच के अंदर। और अगर ये रहता है, ये गोल्डन रेशियो है, एक अच्छी सपोर्ट है और जित ये यहाँ जोन में रहता है तो altcoins को अपॉर्चुनिटी मिलती है यहाँ से ग्रो करने की। तो आपको परेशान नहीं होना है अगर ये 51,000 डॉलर से ऊपर रहता है, और परेशान नहीं होना है जब तक ये 58,000 डॉलर्स को ब्रेक नहीं करता है। तो जितना ये इसके बीच में रहेगा उतना ही हमारे लिए altcoins के लिए अच्छा है। यहाँ पे आपको एक चीज़ आपको समझनी है, bitcoin की डोमिनेंस की बात करें, हमने लास्ट टाइम भी ये चार्ट शेयर किया था कि डोमिनेंस जो है लगभग 45-46 के आसपास इसको एक resistance है और वहाँ मिली। और आप देख सकते हो अगर डोमिनेंस की बात करें पिछले एक दो दिन के अंदर altcoin के अंदर थोड़ा सा हमें उछाल देखने को मिला है अच्छा खासा डंप होने के बाद में। और आप देख सकते हो bitcoin की डोमिनेंस भी यहाँ थोड़ी आपको डिक्रीज होती दिख रही है पिछले दो दिनों से। ये भी एक सिग्नल है कि altcoins आपको यहाँ से अच्छा पंप करते दिख सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है, bitcoin जितना स्टेबल होगा उतनी अपॉर्चुनिटी मिलेगी altcoins को पंप करने की। आप देख सकते हो जैसे ही bitcoin 58,000 डॉलर्स के आसपास था, थोड़ा पैनिक का माहौल था। ब्रीद आउट जैसे ही bitcoin अप कर रहा है तो altcoins bitcoin के पेयर के अंदर बढ़ रहे हैं और वही चीज़ हमें डॉट के अंदर दिखाई दी, लगभग 35 डॉलर के आसपास पहुंच गया था। लिंक भी थोड़ा सा अच्छा मूव किया, यानी कि जो altcoins हैं आपको लग रहा है ना थोड़े से जो है वेट एंड वॉच की सिचुएशन में थी, या जो पैसा bitcoin के अंदर चला गया था वो दोबारे से आपको altcoins के अंदर जाता आने वाले एक दो दिनों के अंदर या इस हफ्ते के अंदर दिख सकता है और यहाँ से आपको altcoins अच्छा पंप करते दिख सकते हैं। तो अपने जितने भी अच्छे altcoins हैं उनके अंदर बने रहिए। अगर आपको न, पता नहीं है कि कौन से altcoins बाय करने हैं तो हमारी ये 10 कॉइन की लिस्ट और ये चार कॉइन की लिस्ट देख लीजिएगा। तो हमें उम्मीद है कि इन कॉइन्स को आपका पोटेंशियल है कि आने वाले टाइम में एक अच्छा प्रॉफिट, जी एक सब डिप में ऑलरेडी मिल रहे हैं, एक अच्छा प्रॉफिट आपको दे सकें। यहाँ पे आपको जो ध्यान रखना है, BNB के लिए बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि BNB के साथ में क्या हुआ है। BNB ने आज तक का सबसे बड़ा जो है फंड अनाउंस किया है अपनी बाइनेंस स्मार्ट चेन के लिए। उनका कहना है कि अब टाइम आ गया है कि एक्सेलरेट कर सकें। जो बाइनेंस स्मार्ट चेन है हम सबको पता है उसके ऊपर काफ़ी कुछ हो रहा है। पैन केक स्वैप की बात करें या दूसरे और प्रोजेक्ट हैं काफ़ी जो उसके ऊपर आ रहे हैं। तो उनका कहना है उसकी ग्रोथ के लिए हमने एक बिलियन डॉलर का फंड जो है पुश करने के लिए अडॉप्शन का, ना कि सिर्फ बाइनेंस चेन को बल्कि पूरी ब्लॉकचेन को उन्होंने एक बिलियन डॉलर का ग्रोथ फंड अनाउंस किया है। अब इससे क्या होगा, जब तो किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर पैसा आता है तो आप समझ लीजिए उसके अंदर और डेवलपमेंट होती है और चीज़ें बेटर होती हैं, और चीज़ें बेटर होंगी तो अल्टीमेटली किसको फ़ायदा होगा, जो बाइनेंस चेन जो है किसका प्रोडक्ट है, बाइनेंस का। और यह जैसे ये अनाउंसमेंट हुई हमने बाइनेंस के अंदर एक अच्छी खासी स्पाइक देखी। बाइनेंस लगभग 400 डॉलर से सीधा 460 डॉलर पे पहुंच गया है। तो यहाँ पे अगर टेक्निकली बात करते हैं तो क्या लगता है दोस्तों, बाइनेंस नो डाउट एक दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, अच्छा जो है प्रोजेक्ट है, यूज केस है, और बाइनेंस सिर्फ बाइनेंस एक्सचेंज तक लिमिटेड नहीं है, बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने टेक ओवर किया हुआ है। जैसे इंडिया के अंदर वजीर एक्स है, वन इंच हो गया, पैन केक स्वैप हो गया, बाइनेंस चेन हो गया, इतना कुछ उसके ऊपर है, इतना कुछ सारी चीज़ें बाइनेंस से रिलेटेड हैं। तो यहाँ पे बाइनेंस से रिलेटेड जितने भी प्रोजेक्ट थे वो हमें पंप होते दिखे। तो यहाँ पे आपको टेक्निकली जो समझना है, कि 480 डॉलर इसको एक resistance है, अगर इसके ऊपर जाता है तो हो सकता है 525 डॉलर तक ये चला जाए। लेकिन अगर ये यहाँ नहीं जाता है तो इसको जो इमीडिएट सपोर्ट मिलती है वो लगभग मिलती है 420 डॉलर के आसपास, और एक अच्छी सपोर्ट इसको दोबारा से 400 डॉलर है। लेकिन जिस हिसाब से प्रोजेक्ट हमें लग रहा है जी altcoins मूव करने चाहिए आने वाले हफ्ते के अंदर या इस साल के एंड तक, अगले 2-3 महीने बहुत ही गोल्डन हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमें लगता है कि बाइनेंस का जो है लगभग अपना ऑल टाइम हाई को भी छूता दिख सकता है, जो कि था 700 डॉलर के आसपास। और अगर 1000 डॉलर भी चला जाए अगली रैली के अंदर तो हमें हैरानी नहीं होगी अगर बाइनेंस की पर्टिकुलरली बात करते हैं। तो जितने भी आपके अच्छे altcoins हैं आप उनको होल्ड करके रखिए। आपको जहाँ 2 साल रखा है, किसी ने 6 महीने रखा होगा, किसी ने 1 साल रखा होगा, तो अगर आप आने वाले 40-45 दिन या 60 दिन तक होल्ड कर लेते हो तो क्या चला जाएगा आपको। बस हम तो यही बता सकते हैं, जो हमने पहले गलतियां करी 2017 के अंदर, एक बड़ी रैली मिस कर दी altcoins की, हमें लगा कि यहाँ से अब क्या पंप होगा, तो ये चीज़ आप ना करें। तो हो सकता है लॉस हो जाए, तो लॉस भी होगा। अगर मैं बाइनेंस कॉइन की बात करता हूँ, लॉस होगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ दो सौ बीस डॉलर तक आ जाएगा। लेकिन अगर यहाँ से ये पंप किया, यानी कि 50% डाउन हो सकता है मेरा पोर्टफोलियो, लेकिन यहाँ से पंप किया तो ये टू थ्री एक्स भी जा सकता है यहाँ से, तो इतना पोटेंशियल है। तो ये सिर्फ मैं बाइनेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे कॉइन्स की बात कर रहा हूँ, जितने भी altcoins हैं, अच्छे altcoins हैं जिनका यूज्ड केस है। तो अगर आप टॉप 20 कॉइन्स के अंदर बने हुए तो अच्छी बात है, लेकिन अगर शिट कॉइन की भी रैली आई तो आपको two X, five X, ten X कुछ भी मिल सकता है आने वाले टाइम के अंदर। इस चीज़ को नज़रअंदाज मत कीजिएगा। जैसे कि टीम है रिसर्चर ऑफ स्टैंडर्ड चार्टर्ड, जिसके हेड कर रहे हैं जेफरी, उनका कहना है bitcoin जो है शुरुआती, अगले साल के शुरुआती टाइम के अंदर एक लाख डॉलर तक पहुंच सकता है। ऐसी डेविड की बात करें जो कि फाउंडर हैं गोक्स्टाइन मीडिया एंड पैक ग्लोबल के, उनका कहना है कि इस साल के एंड में एक लाख डॉलर हो सकता है। तो ये सारी जो एक्सपर्ट्स हैं या सब चीज़ें हैं, एक माहौल जो बन रहा है, तो आने वाले टाइम में bitcoin जो है एक लाख डॉलर भी हो सकता है। लेकिन बहुत सारे लोग यही कह रहे हैं कि एक लाख डॉलर bitcoin तो पहुंच जाएगा, क्या altcoins पंप नहीं करेंगे? दोस्तों ऐसा हिस्ट्री में तो पहले नहीं हुआ। bitcoin जैसे ही थोड़ा सा स्टेबल होता है या एक लेवल पे पहुंचता है तो हमें altcoins bitcoin के पेयर में ग्रो करते दिखते हैं। अगर bitcoin एक लाख डॉलर होगा तो इथीरियम कम से कम पाँच हज़ार डॉलर से ऊपर तो होना ही चाहिए। तो ऐसे ही दूसरे altcoins भी अच्छा आपको यूएसडी की फॉर्म में करते दिखेंगे। तो एक दो कॉइन जो है हम आपके साथ में और शेयर कर देते हैं जो हमें लगता है एक पोटेंशियल है। अभी जो है कॉइन बेस ने भी अनाउंस कर दिया है कि वो NFT marketplace जो है लॉन्च करने वाला है।
बाइनेंस की तरह, एफ टी एक्स की तरह यूएसए के अंदर अभी वो देंगे लोगों के लिए, लेकिन आने वाले टाइम में ये ग्लोबल एक्सपेंशन यानी कि दुनिया के जो दूसरी कंट्रीज़ हैं उनके लिए भी ये सर्विस प्रोवाइड करेंगे। तो ये आपको समझना है, NFT से रिलेटेड अभी भी चीज़ें चल रही हैं, डीफाई से रिलेटेड अभी भी चीज़ें चल रही हैं। अगर दुनिया के अंदर बात करते हैं तो जितने बड़े-बड़े सेलिब्रिटी हैं वो अपनी NFT लॉन्च कर रहे हैं। इंडिया के अंदर अमिताभ बच्चन की बात करें, सनी लियोनी की बात करें, और अभी की latest news बने सभी दिलों की धड़कन सलमान खान जो है बॉलीवुड के सुपरस्टार, वो भी अपनी NFT लेके आ रहे हैं। Salman Khan static NFTs coming on Bollycoin, stay tuned भाई लोगों। तो एक ये भी बड़ी न्यूज़ है, आप समझ सकते हो NFT का कितना चलन बढ़ रहा है। या आपकी क्रिकेट की बात करें तो उसके अंदर पाकिस्तान के वसीम अकरम की बात करें, शोएब अख्तर की बात करें, बास्केटबॉल अगर कोई देखता होगा तो अभी मैंने रिसेंटली एक चीज़ देखी, शकील नील, उन्होंने भी अपनी NFT लॉन्च करी है। तो इतना कुछ क्रिप्टो करेंसी मार्केट के अंदर हो रहा है, NFT के अंदर हो रहा है। तो हमने भी अपनी एक NFT मार्केट प्लेस बनाया हुआ है Rarible पे। Rarible जो है एक मार्केट प्लेस है, जो चीज़ अभी जो कॉइनबेस करना चाह रहा है वो ऑलरेडी Rarible कर रहा है। तो उस पर हमने जो सुपर ह्यूमंस हैं क्रिप्टो करेंसी के, जैसे सीजी हो गया, एलॉन मस्क हो गया, सतोशी नाकामोतो हो गया, इनकी NFT बनाई हुई हैं। तो ये ऐसा ही मार्केट प्लेस जो है कॉइनबेस लॉन्च करने जा रहा है। लेकिन हमें क्या लगता है Rarible, हमने अभी रिसेंटली देखा कि बाइनेंस के ऊपर ऐसे कॉइन लिस्ट होते हैं जो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हो या एक यूज्ड केस हो। और Rarible अगर बात करें, सुपर रेयर की बात करें, सुपर रेयर के बाद में हो सकता है Rarible भी आपको बाइनेंस एक्सचेंज पे आने वाले टाइम में दिखे। और ये जितने भी बड़े बड़े एक्सचेंज हैं, गेट पे, क्रैकन की बात करें, यूनिस्वैप पे ऑलरेडी ये लिस्टेड है। तो आने वाले टाइम में हो सकता है Rarible भी जो है आपको जो है बाइनेंस या बड़े एक्सचेंज पे लिस्ट होता दिखे। और अगर ऐसा कुछ हुआ तो ये पचास डॉलर तक भी जा सकता है। अगर नहीं भी हुआ तो ये एक यूज्ड केस है, NFT का चलन जो है इन है, तो आने वाले टाइम में अगर रैली आती है तो हो सकता है ये आपको पच्चीस डॉलर से लेके पैंतीस चालीस डॉलर तक आने वाले टाइम में दे जाए। तो इस कॉइन पे भी ज़रूर नज़र बनाए रखिएगा। बाकी जो भी आपने altcoins होल्ड किए हुए हैं तो पचास साठ दिन और होल्ड करके रखो, जहां इतने टाइम तक आपने करा है, हमें लगता है कि अच्छा रिटर्न आपको दे के जा सकते हैं आपके altcoins. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ट्विटर टेलीग्राम जहां आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी करके जाइएगा, और नोटिफिकेशन का जो बेल है वो भी दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो हम डालें उसका आपको एकदम से नोटिफिकेशन मिले और आप उस चीज़ का फ़ायदा उठा सके। साथ के साथ में हमारे टेलीग्राम को भी फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसी से कीजिएगा। At the rate bitcoin expert India ये हमारा यूज़र नेम है, और यूज़र नेम अगर आप हमारे ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल पे हो तो एक बार चेक कर लीजिएगा यही यूज़र नेम है या आप किसी स्कैमर के चैनल पे हो। तो ध्यान रखिएगा, स्कैमर के चैनल पे हो तो उसको वहाँ से डिलीट कीजिए और इस हमारे चैनल को फॉलो कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। ट्विटर को भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी बहुत सारी इंस्टेंट अपडेट होती हैं जो कई बार हम यहाँ मिस कर देते हैं, वहाँ हम लगातार करते रहते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।